Now we will discuss holistic development through ECCE. अब होलिस्टिक डेवलपमेंट हमारा सबसे बड़ा टारगेट है अर्ली ग्रेड चाइल्ड के लिए। तो अब असल बात कुछ इस तरह है कि process of learning is more important than the product. अगर हम ये समझते हैं कि जनाब अल्टीमेटली हमें इतने एकेडमिक्स और इतनी क्वालिफिकेशन चाहिए, बच्चों को पहले ग्रेड तक पहुंचने तक इतने डिजिट्स आ जाने चाहिए, इतने वर्ड्स आ जाने चाहिए, इतने लेटर्स आ जाने चाहिए, या ये इनको सब्ट्रैक्शन एडिशन के प्रोसेसेस आ जाने चाहिए, तो हमारे माहिर तालीम ये कहते हैं कि प्रोडक्ट इम्पॉर्टेंट नहीं, बच्चे जिस तरीके से सीखेंगे वो ज़्यादा अहम है। अब देखें, आप स्टिक के ज़ोर पे, ज़बरदस्ती के ज़ोर पे आप बच्चों को सिखा लेंगे, लेकिन उस दौरान उनकी शख्सियत का जो नुकसान हो जाएगा उसको कौन पूरा करेगा? तो वो ये कहते हैं कि जो प्रोसेस है वो ज़्यादा अहम है, प्रोडक्ट को ना देखा जाए। साउंड लर्निंग एनवायरनमेंट, जो आपका एनवायरनमेंट है वो इतना स्ट्रांग हो, इतना क्रिएटिव हो कि बच्चे उसके अंदर खुद ब खुद सीखें। और फिर उसकी वजह ये है कि जो हमारी लर्निंग है छोटे बच्चे की वो लीनियर नहीं है, यानी वो एक सिमत में नहीं सीखता। एक ही वक्त में हमारा जो माइंड है, ब्रेन जो है, वो खुद भी होलिस्टिक लर्निंग पे, मतलब उसका टास्क जो है, जो फंक्शन है वो होलिस्टिक है। वो एक वक्त में अगर उस्ताद को देख रहा है तो वो सिर्फ उसके मुंह से निकलने वाले अल्फाज को नहीं सुन रहा, बल्कि वो उस्ताद की शख्सियत पर भी गौर कर रहा है, कमरा जमात में क्या हो रहा है उस पर भी गौर कर रहा है, और अपने एनवायरनमेंट और इर्द गिर्द के माहौल को भी, भी देख रहा है। यानी उसकी ज़हनी, जिस्मानी, नफ्सियाती सारी नशोनुमा एक साथ होती है। जब एक साथ होती है तो तवज्जो भी उसी तरह से दी जानी चाहिए। और साथ साथ उसकी जो फिज़िकल डेवलपमेंट है, हमारी क्लासेस के अंदर बच्चों को सिर्फ एक जगह डेस्क पे बिठा के उनके आगे किताबें रख के उनको कुछ मेमोराइजेशन के लिए अगर मखसूस कर दिया जाएगा तो उनकी फ़िज़िकल डेवलपमेंट नहीं हो सकती, ना उनकी सोशल और मॉरल डेवलपमेंट हो सकती है। सो, ये सारे वो आस्पेक्ट हैं जो होलिस्टिक डेवलपमेंट का लाजमी तौर पर हिस्सा होना चाहिए। यानी उसको भाग दौड़ भी उतनी ही की जा करनी चाहिए ताकि उसकी जिस्मानी नशोनुमा बेहतर हो, उसको सोशली मॉरली भी स्ट्रांग होना चाहिए, अपने इर्द गिर्द के लोगों के बारे में वो जानता हो, उसको अपनी वैल्यूज़ का पता हो, सच का पता हो, वो दूसरों पे ज़्यादती नहीं कर सकता हो, वो दूसरों के जज्बात को समझता हो, उनकी खुशी को में खुश और उनके दुख में गमगीन हो सकता हो।
और फिर वो अपनी ज़ात पर कंट्रोल रख सकता हो। जब आप अपने जज्बात पे कंट्रोल रख सकते हैं तो इसको इमोशनल डेवलपमेंट कहते हैं। यानी आपने देखा होगा बहुत छोटे बच्चे जो हैं वो बात बात पे रोते हैं, बात बात पे हंसते हैं, लेकिन उनको ये सिखाना कि रोना कहाँ ठीक है और हंसना कहाँ ठीक है, कि कहीं किसी दूसरे का मजाक ना उड़ाया जा रहा हो, तो कुछ ख्यालात और कॉन्सेप्ट उनके जहन में बसेंगे तो उनके जज्बात कुछ नॉर्मलाइज या नॉर्मल होना शुरू हो जाएंगे। फिर लैंग्वेज डेवलपमेंट, अगर हम बच्चों को सिर्फ रटाते रहेंगे और उनको फिलबदी बात करना एक दूसरे से नहीं सिखाएंगे तो उनकी लैंग्वेज डेवलपमेंट नहीं होगी। इसी तरह उनकी ज़हनी नशो नुमा के लिए ज़रूरी है कि उनको मुख्तलिफ़ तरह की ऐसी रिडल्स, ऐसे डिलेमास, ऐसी रीजनिंग दी जाए जिसमें वो सोचने समझने की सलाहियत पैदा हो और वो लकीर के फ़कीर ना बने। फिर उनके इर्द गिर्द के हालात के बारे में उनको पता हो, वो कहाँ रहते हैं, दुनिया कैसी है, दुनिया के अंदर कैसे इलाके हैं, कैसे मौसम हैं, चांद सूरज की क्या हकीकत है और हम यहाँ पे किस हैसियत में हैं, हमारा ज़मीन के साथ क्या वास्ता ताल्लुक़ है और हम इसके सर्वाइवर हैं या नहीं हैं। फिर हेल्थ और हाइजीन, अभी हम आगे चल के मज़ीद तफसील के साथ इन चीज़ों पे बात करेंगे। फिर क्रिएटिव आर्ट, यानी ये वो सारे पहलू जो Holistic Development के लिए ज़रूरी हैं, वो हमारे S N C single national curriculum जो बीस सौ इक्कीस में आया था उसका हिस्सा है।